हरों हेलो गाइस वेल्कम टू में चैनेल यलकम टू नीन विडियो है उसके अप काफी सारे प्रोड़क्ट ह same जो मैने बाइसेक्र मेंटनेस के लिए हमने यहां पर आ पर आप बहुत सारे प्रोड़क्ट है अबते सक्तिकों इसमार कनेicar good कुछ भी होना चाहिए मतलब अगर चोटे मुटे कुछ भी प्रॉब्लेम आया अपना बैसेकल में तो आप घर बैठे इसको एजी ली खुद अपने अप सब्सक्राइब कर सकते हैं और इम टीबी का जितना भी प्रॉब्लेम आती है उसका एक एक करके वीडियो में चैनल में अल्रेडी बना हुआ है तो आगर आपके पास प्रॉपर टूल किट रहेंगे तो टूल किट की मदद से आप वीडियो देखके खुद आपने इजी ली सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए एक एक करके हम इसको दिखाते हैं आप लोगों कौन सा प्रोड़क्ट आपके प तो फास्ट आम जो दिखाने बाला है वह है चेनली जो कि बाइसेकल का में जो मेंटनेस का फास्ट जो में चीज आता प्रोड़क्ट वह चेनलीव टेगे अगर आप रेगुलर्ली बैसेकल करते हैं राइड करते हैं तो अगर एम्टी भी है आपकर हाइंड भाइक है कोई चेन को आप जितना अच्छा मेंटनेस करके रखेंगे लिविंग करके रखेंगे तो राइडिंग में क्वालिटी अच्छा मिलेगा स्मूथ सिप्टिंग होगा बहुत कुछ मतलब अग्दम स्मूथ ली चलेगा ठीक है तो इसके साथ और एक भी प्रोड़क्ट आपको ल यूव है लिविंग करेंगे ठीक है और चेन क्लिनिंग करने के लिए आप मार्केट से डिग्रीजार मतलब जो ऑनलाइन बगारा मिलता है अचकल बहुत सारे डिग्रीजार है वह भी ले सकते लेकिन मैं जो डिग्रीजार यूज करता हूँ यह है पेंट तीनर जो की काफी ले सकते निया भी ले सकते अपके पास अगर ज्यादा पैसा है तो पुराना टूथब्रस और चेन क्लीनर और चेन लूब यह तिन प्रोड़क्ट आपके पास अगर रहेगा तो आप घर बेड़ आप चेन को पूरा क्लीन कर सकते है और चेन को लूब कर सकते है उससे क्या ह है मतलब अपने यूज के लिए मतलब यह सब जो देखा रहा हूं कोई रीव्यू प्रोडक्ट वीडियो नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं है तो चलिए और यहां पे अप मेरे हाथ में आप सकते हैं एक डिरेलियर जो की रिया डिरेलर ही मेरा पिछला जो पुराना डिरेलर था जो की माइक्रो सिप्ट का है आप यह नोटिस कर सकते हैं यह बहुत अच्छा है अभी तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है समें लेकिन मैंने एडवांस लेबल में सिप्ट होना चाहता तो होरे लागा लिया तो यह जो डिरेलर है अपको अपको बाइसे कले जो इसके इसके अंदर मैं पूरा सेट ले लिए अब देख सकते है पूरा टोटल सेट है इसमें नौ एलंग नंबर का है यहां से 1.5 से शुरू होता है究ड़ विलेगा और यह ब्रैंडड यह ब्रेंड़ ही लेना है यह जो डिरेलर है अगर दिल्ट में कोई प्रॉब्म हाई जब को रखना ही चाहिए तक कि अगर क fork तोटल जो एलनकी है 1.5, 2, 2.5, 3, 4, 5, 6, 8, 10 बहुत कुछ है तो यहां से मैं 5 एलनकी लेता हूँ आप देख सकती यहां पर क्वालिटी काफी अच्छा है आपको ब्रेंडे लेना है लोकल अगर एलनकी लेंगे तो उसमें प्रॉब्लम होगा कि बोल्ट खराब हो जाएगा और रंकी भी नश्ट हो जाएगा तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते और यहां पर और एक लेना है 6 तो टोटल तीनो एनकी लेना है 456 यह मस्त मतलब बहुत जय्दा लग दिया मरब की जो मतलब उसका काम नहीं है लेकिन यह जो मतलब बहुत जड़ा इसको काम आती है झास करें तो 45 इम् Sun काम आती है 6 इम काहां पे जो ख़लता है तो इसके लिए पह सिक्स के लिए खोलने के लिए याप वहीच कर सकते तो इसे पोरा ले सकते तो सचले नेक्स्ट में चलते हैं जो मैं चीज दिखाने वाला हूं यह भी काम का चीज आपके पाद सरह नहीं चाहिए यह क्रेंग पूलर बलते हैं और इसे और यह जो चीज आप देख रहे हैं बड़ा बला यह बाटम ब्रैकेट टूल यह दुनों चीज थोड़ा से प्रोकस करता हूँ आप यहां पर देख पार है अच्छे से यह क्रेंग पूलर क्रेंग पूलर एक्चुलि काम तो ये bottom bracket tool और crank puller ये square taper के लिए और octalink के लिए तो अगर आप holotech bottom bracket use करते हैं तो ये crank puller और bottom bracket tool काम नहीं करेगा तो ये सिर्फ octalink और square taper के लिए ही काम करेगा तो bottom bracket का कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में आफ बनावा दो से तीन वीडियो बनाई दो लिए ARD to बना ऊहे है तो आप देख सकते हैं और यह तूल आप मेरे पेह केसेट टूल जो कैसेट और फ्रीवील ङूच एज कीमोन बनूर। यह मतलब एक सो से देर सुरूपे कंदर आ जाती है तो यह कैसेट को खोन ले के लिए मुझा पूरा ना पिछला कैसेट था माइक्रोसिप का जो की एट स्पीड का था तो यह कैसेट जो है इसके जो लॉक रिंग आप देखाने के लिए आपको दिखा रहे तो आप यहां पर कैसेट का यहां पर तो ऐसे करके यहां पर फीट हो जाएगा यह जो मेरे हाथ में जो कैसेट टूल आप देख रहे हैं तो अगर आप थोड़ा सा एडवन्स लेबल में सर्विसिंग करना चाहते हैं अपने आप तो रख सकते और कैसेट खोलने के लिए और एक चीज की ज़ होई इसको बोलते हैं साथ आप लोको ने देखा होगा यह मैंने अपने आप मतलब घर पे बनाया है मेरा जो पूराना चेन था और एक स्टील बार था तो स्टील बार लेकर दुकान में जाके थोड़ा तीनों होल कर लिया था उसके बाद मैं स्कूरू और नट बगर लगा यह मेरा हम चूल के चोटा सा तूल किट इस भी मंद से खोल सकते लेकिन अगर आपके पास सिस्टेम तो को दोनों तूल किट की ज़रोत पढ़ती है मतलब एक चेन हुआ और जो कैसे ट रिमुवल टूल उस दोनों का ज़रोत पढ़ती है लेकिन कैसे जो टाइट करते हैं ट आप लेना है तो अच्छा लीजिए और यहां पर देख सकते हैं जो इसको क्या बोलते हैं चावी बोलते हैं इसका काम यह है कि जो बाइसों का हमका की जो बोलते हैं तो हब हम रेन्ज के लिए या लूस्टाइट करने के लिए इसका होता है यह अपी अच्छा ये भी अप्रेंड मतलब थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का लेजी है आ ये जो चीज आपको देखना यह भी बहुत काम क की रोका चीज है यहार टी रेंश बोलते हैं इसको यह मैंने बारा अ मिल तक 12 mm से यह ही तो इसका काम alive होता है कि यह कझ अच आफ नत हम फजा को यह यह ूसमें जो जो बॉल सी चपएल है तो इसमें जो स्थेल गमेंग अदरrophe 5 stress carrier थो आफ यह को यह तो टी रेंच के मतलब उस नाट को एससे करके खोल सकते ठीक है बहुत अंदर नट रहते हैं तो टी रेंच आपको लेना जरूरी इसके पडल सर्विस करना चाहते है अगर चाहते हैं आप अब इस वह लोग ने सोच रहे हुए कि यह क्यूं रखा हूं हूं अचुली इसका काम जो है इसका भी वीडियो एक बना हुआ है जो फॉर्क का जो ल्यूब होता है ना फॉर्क स्टेंचिन के उपर जो लूब यूज किया जाता है तकि इस टेंचेन स्मूथ ली काम करें तो गर आप फैडल बगगरे सर्विस करते हैं इसका ब्यूपियर कार बगरेहा सर्विसिन करना चाहते है या कोई.. नट बोल्ट बगआ लगाना चाहते है तो उसके लिए ग्रीज रुपफ़ारी करना जोड़ारी पढति यह तो ग्रीज आप छोटा सर डिब बाइग लेग सकते हैं 20-30 रुपे लेगा और इसका काम एक्चुली मैं दिखा देता हूं मतलब कहां से लग सकती है एक्चुली तो यह बाल बेरिंग में ग्रीज करने के लग लेकिन जो नाट बोल्ट होते हैं कहां पर भी थ्रेड बगर होत तो ग्रीज अपलाई करना जरूरी है ठीक है ताकि मतलब उसका दूरेवेलिटी अच्छा रहे और जब आप दोबारा खोलेंगे तो एजीली खोल जाएगा तो ग्रीज का काम ही होता है और यह छोटा सा चीज आपको दिखाना भूल गया यह चैन ल्यूबिंग का काम आते है मैंने ल्यूब करके चेन को मतलब ल्यूब करता हूँ अब लग समझ पा रहेंगे तो छोटा मर्केट में दो तीन से दो तीन चार रुपे में आते हैं और यह जो मेन चीज आपको दिखाना है यह भी एक बाइटल चीज है मतलब इसका जोरूरी बहुत बहुत जगाब ह होती है और मैं इसे की मुझ करता हूँ यह PTFE स्प्रेय है इसका काम जो होता है ना मतलब इसका क्वालिटी बोले तो काफी अच्छा है और प्राइस थोड़ा सा हाई है लेकिन इसका काम बहुत अच्छा है मतलब इसे यूजफू एक चीज़ उजफू फोड़क्ट है इस तो बाहर निकलना बहुत मुस्किल जाता है तो यह जो प्रेय हो क्या करता है अगर अगर अप उस जगह पर स्प्रे कर देंगे इसको एपलाई करेंगे तो पानी को पूरा मतलब जो वाटर है उसको वाइप आउट कर देगा तो बाकी यह जो मेरे अप देख रहे है यह यह इसमें तो पूरा आलकॉल नहीं है लेकिन 80% तक है तो इसे में यूज करता हूं एक्चुली आइसो पर आलकॉल डिस ब्रेक रोटर बगारा पैड बगारा क्लीन करने के लिए आते उसे बहुत अच्छा होती है और यह थोड़ा कंप्राइस में मिल गया था आप आप आइस प्ले साइकल नहीं है ट्यूफ है अंदर तो उसमें आप इसे यूज कर सकते हैं बहुत ही यूजफूल प्रोटक्ट है मतलब मैं छे मेहने से इसको यूज कर रहा हूं और यह जो प्रोड़क्ट है यह मैंने बहुत दिनों पहले लिया था आप लोगों के साथ सेयर करना भ पॉलिस भी बॉलते है या प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेंट स्प्रे बोलते है एक्छली यह मतलब इसका भी वीडियो में ऑल्रीडी चैनल में बना दिया हूं तो आप जाके चेकवट कर सकते अब अगर फ्रेम बगर मैं मतलब पॉलिस करना चाहते मितलब एक ग्लेज लान सब कुछ तो दिखा दे हैं मैंने और एक चीज बाकी है जो कि है यह साइकल का स्टेंट मतलब सर्विस बगरा करना चाहते तो शार्विसिंग स्टेंड बोलते हैं को कि मेरे जो बाइसेकल मतलब मैं बहुत दा सर्विसिंगा भीडियो बनाता हूँ तो इसलिए गियर सिस्टेम बगरा को दिखाने के लिए तो पीछे का जो फेल है उसको एजली मतलब फ्रेली रोटेट होना चाहिए तो इसको लिए पूरा बाइसेकल इस्टैंट ले लिया मने इसका जो प्राइस है उतना ज्यादा भी नहीं है साड़े पांत सो से चैसर रुपे के असपास होती है अब अगर ओनलाइन लेना चाहते तो ले सकते है और कभी अच्छा यूजफूल प्रोड़क्त है और इसका जो क्वालिटी है उतना अच्छा नहीं है लेकिन काम चलने लायक है ठीक है चल जाएगा मैं एक सल से इसको यूज कर रहा हूं अब तो कोई प्रोब्लम नहीं है मतलब चल रहा है ठीक ठीक मुदब यूजफूल प्रोड़क्त है और इसे आप यूज़ करना मतलब सब लोग जानते हैं उज़ करते के मतलब कैसे करते उज़ तो लग सकते हैं कि ई। वार किंग स्तैंट लिखना या ठंटिंग स्टैंट लीक सकते हैं और इह जो यूस्टेंट है आप इसको मतलब फ्रॉंट फैनमर और मिर् Karaj — He counsel Q रखते हैं दोनों साइड ये टाइट होता है यहां पर अंदर जो हबस का जो बोल्ट है यांदर चला जाएगा और दोनों साइट से टाइट होता है ठीक है कभी उच्पूल चीज है तो लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्समें मैं प्रोवाइड कर दूंगों हो से ले सकते हैं सोची आप कितने सारे प्रोड़क्ट हो सकती है बाइसिकल एक टोटल प्रोपर तरीके से मेंनेस या फुल सर्विसिंग करना चाहते है तो बहुत कुछ प्रोड़क्ट होता है ठीक है और एक बात मैं बताना चाहूंगा यह जो आप चेन हुई आप देख रहे हैं यह मैंने बोसिस करूंगा और ऐसे वीडियो आप आगे देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें दीजिएगा और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा तो 8-speed drive train 2 10-speed drive train upgrade असला मेरे जबाभी सिस्टेम है 8-speed का सिस्टेम है यह मेरा फूराना का सिसेट है और 8-speed से मैं 10-speed अच्छा काम नहीं कर रहा है रिस्पोंस चलिए और उसका भी प्रॉब्लम मैं आपको बता दूंगा और नेक्स्ट टेल स्पीट का जो सिस्टेम है वह अब्लेट होने वाला है उसका वीडियो भी जल दिया रहे कर दो कर दो